Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. I hope you are doing well. Guys, जैसे कि आप सभी को पता है कि UGC NET के अलावा set के एग्जाम भी होते हैं जिससे आप एलिजिबल हो जाते हो Assistant Professor के लिए। तो गाइस, इंडिया में तीन अलग अलग स्टेट में set के जो फॉर्म है वो निकल चुके हैं। वो कौन कौन से स्टेट में निकले हैं, उनकी फॉर्म फिलिंग डेट क्या है और प्रिपरेशन कैसे करनी है, आज के इस वीडियो में हम सब इन सभी चीज़ों को कवर करेंगे। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि आपको हर चीज़ अच्छे से समझ में आ जाए। इससे पहले हम आगे बढ़े, मैं आपको बता दूं कि मैं इस चैनल पर आपको UGC NET से रिलेटेड, Assistant Professor जॉब से रिलेटेड एंड पीएचडी से रिलेटेड रिलेटेड सभी तरह के ऑथेंटिक अपडेट देता रहता हूं। सो गाइस, मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस के सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि UGC NET और set में डिफरेंस क्या होता है। गाइस देखो, जो NET exam है that is national eligibility test और set का मतलब होता है स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट। जिस भी स्टेट का आप set एग्जाम क्वालिफाई करते हो उस स्टेट में आप एलिजिबल हो जाते हो Assistant Professor बनने के लिए, आप हर जगह अप्लाई कर सकते हो। मतलब उस उस स्टेट के अंदर, उस पर्टिकुलर स्टेट के अंदर आप सभी कॉलेज, सभी यूनिवर्सिटीज में अप्लाई कर सकते हो and and you are equally eligible for Assistant Professor post. और अगर हम बात करें UGC NET exam की, तो UGC NET को क्वालिफाई करने के बाद आप all over India, all states, जितने भी इंडिया के स्टेट है सभी स्टेट में आप एलिजिबल हो जाते हो अप्लाई करने के लिए। तो क्या set का फॉर्म भरना चाहिए या फिर नेट ही के, नेट के लिए ही अप्लाई करें? तो गाइस देखो, अगर आपने set का एग्जाम क्वालिफाई कर लिया तो आप एटलीस्ट उस स्टेट में तो एलिजिबल हो ही जाओगे। तो ऐसे में आपको set का एग्जाम देना चाहिए, जरूर फॉर्म फिलिंग करनी चाहिए, because UGC NET का और set का सेम सिलेबस है, कुछ भी ऐसा नहीं जो कि अलग से पूछा जाता है, सेम सिलेबस है। अगर आप नेट की तैयारी करें तो आपको set एग्जाम भी देने चाहिए। अब हम बात करेंगे कि कौन कौन से स्टेट में फॉर्म निकले हुए हैं। तो आप देख सकते हो गाइस, यहाँ पर गुजरात स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट, अभी गुजरात के रिसेंटली फॉर्म निकले हुए हैं। इसकी जो फॉर्म फिलिंग है वो 21 अगस्त से स्टार्ट हो, हो रही है और 16 सितंबर तक चलेगी। एक डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो होगा that is twenty six of November, Sunday का दिन होगा और एक ही दिन एग्जाम होता है, because यहाँ पर क्या होता है कि एग्जाम ऑफलाइन मोड में होता है, एमसीक्यूज फॉर्मेट में, इस वजह से सिंगल डे एग्जाम कंडक्ट करवा लेते हैं। ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन तीन घंटे का होगा और पेपर वन पेपर टू करके कंडक्ट किया जाएगा, सेम वैसे ही जैसे कि आपका UGC NET में होता है। तो ये आपका गुजरात वाला हो गया। इसके अलावा अगर हम बात करें West Bengal की, तो West Bengal के ऊपर तो मैंने कंप्लीट एक वीडियो बनाई हुई है West Bengal के ऊपर, इसका लिंक मैं दे दूंगा इस वीडियो के description box and comment box में पिन कर दूंगा। तो आप इस West Bengal वाली वीडियो एक बार जरूर देख लें, because उसमें मैंने काफी डिटेल में बात करी है। इस वीडियो में फिलहाल मैं बस डेट बता रहा हूँ कि कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर कमेंसमेंट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है that is first of August and last date last day जो होगा अप्लाई करने का that will be thirty first of August. और इसके अलावा करेक्शन विंडो यहाँ पर ओपन की जाएगी 9 से 11 सितंबर के बीच में। डेट ऑफ एग्जामिनेशन होगा सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर को, संडे का दिन होगा। तो एक ही दिन में एग्जाम कंडक्ट हो जाएंगे सारे के सारे। यहाँ पर मल्टीपल शिफ्ट में एग्जाम कंडक्ट नहीं होते हैं, सिंगल शिफ्ट में होता है, because यहाँ पर भी ऑफलाइन एग्जाम है। इसके बाद हम बात करेंगे तेलंगाना स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट की, और ये भी जो फॉर्म है रिसेंटली निकले हैं, इसकी इंपॉर्टेंट डेट क्या है मैं उनको आपको जल्दी से फटाफट से बता देता हूँ। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो commencement of submission of online application is fifth of August, fifth of August से स्टार्ट हुआ है और जो लास्ट डे होगा सबमिशन का that will be twenty ninth of August. मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ तेईस अगस्त को, इसका मतलब अभी अभी आपके पास टाइम है, तो अगर आप इंटरेस्टेड इंटरेस्टेड हो तो फटाफट से फॉर्म फिलिंग कर दो। और इसके अलावा यहाँ पर एडिट ऑप्शन गिवन है, अगर आपने उनतीस अगस्त के बाद भी फॉर्म फिलिंग करनी है तो यहाँ पर इन्होंने ऑप्शन दिया हुआ है कि आप चार सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपको लेट फीस देनी पड़ेगी पंद्रह सौ रुपये की। इसके अलावा अगर आप उससे भी ज़्यादा लेट करते हो, नौ सितंबर तक आप अप्लाई करते हो, तो उसके अलावा आपको दो हज़ार रुपये देने पड़ेंगे लेट फीस के तौर पर। अगर आप उससे भी ज़्यादा लेट करते हो फॉर्म फिलिंग में तो बारह सितंबर तक आप अप्लाई कर पाओगे, उसकी लेट फीस थ्री थाउजेंड रुपीज़ आपको देनी पड़ेगी। जो डेट ऑफ एग्जामिनेशन है वो होगा twenty eight, twenty ninth and thirtieth of October twenty twenty three. तो यहाँ पर भी डेट जो है पहले अनाउंस कर दी गई। आप सभी को पता है कि जो नेट के एग्जाम है वो दिसंबर में होने हैं, तो जो ये वाले एग्जाम है आप डेफिनेटली इनमें अपीयर कर सकते हो। और अगर आप इन स्टेट से बिलोंग करते हो फिर तो आपको हंड्रेड परसेंट इस फॉर्म की फिलिंग करनी चाहिए। अगर आप दूसरे स्टेट से रहते हो, सपोज करो आप यूपी में रहते हो, तो क्या आपको तेलंगाना का फॉर्म भरना चाहिए? आप भर सकते हो। और अगर आपने एलिजिबल, अगर आपने अप्लाई किया और आप, आप, आप क्वालिफाई भी कर गए तो उस केस में आप तेलंगाना में सभी कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ में एलिजिबल हो जाओगे अप्लाई करने के लिए। तो आप अगर अलग स्टेट में रहते हो कोई मैटर नहीं करता, आप कहीं से भी किसी भी स्टेट में अपीयर कर सकते हो। और गाइस अब देखो तैयारी कैसे करें, तो ugc net और set हम दोनों की तैयारी करवा रहे हैं। ये मेरी पर्सनल गारंटी आपको कि यहाँ पर कंप्लीटली क्वालिटी बेस्ड कंटेंट मिलेगा, एक सिंगल मिनट आपका वेस्ट नहीं होगा। ए टू जेड जो चीज़ें कंप्लीटली एग्जाम टारगेटेड है। देखो सिलेबस बहुत बड़ा है, paper one plus paper two दोनों को हम बात करें तो सिलेबस बहुत लेंदी होता है, लेकिन इस सिलेबस में कंप्लीट सिलेबस से हर एक टॉपिक से क्वेश्चन नहीं बनते हैं। कुछ स्पेसिफिक यूनिट होती है, कुछ स्पेसिफिक टॉपिक होते हैं जिससे बार बार क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, और उन टॉपिक उन यूनिट्स को मैंने इस तरीके से एक्सप्लेन किया है कि एक सेवन्थ और एट्थ क्लास का स्टूडेंट देखेगा तो वो भी इन चीज़ों को समझ लेगा। इतने बेसिक्स एक्सप्लेन किया है, मैथमेटिकल रीजनिंग, डेटा इंटरप्रिटेशन, अगर आपको इनसे डर लगता है सो डोंट वरी गाइस, मैंने बिल्कुल बेसिक्स इन चीज़ों को एक्सप्लेन किया हुआ है, इनमें भी आप अच्छा स्कोर कर जाएंगे। तो गाइस देखो अगर एग्जाम को फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक करना है तो मैं आपको हमेशा यही कहता हूँ कि एग्जाम टारगेट बेस्ड स्टडी करो, और हम आपको यहाँ पर एग्जाम टारगेट बेस्ड स्टडी ही करवा रहे हैं। तो paper one commerce, management and political science के जो कोर्सेज हैं वो आप आपको अवेलेबल करवा रहे हैं। कंप्लीट जो वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे आपको इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम दोनों में होंगे। और इसके अलावा हंड्रेड मॉक टेस्ट दिए जाएंगे आपको प्रैक्टिस करने के लिए, पीडीएफ फॉर्मेट में नोट्स होंगे जिनको डाउनलोड करके आप मल्टीपल टाइम रिवीजन कर सकते हो। अब यहाँ पर देखो नेट का और set का सेम सिलेबस है, तो अलग से कोर्स देने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आप नेट की तैयारी कर रहे हो, नेट का कोर्स ज्वाइन करते हो तो set की तैयारी भी हो जाएगी, तो इसलिए अलग से कोई डिजाइन कोर्स नहीं है, आप नेट वाला कोर्स ज्वाइन कर लो, वहीं पर आपकी जो प्रिपरेशन है वो अच्छे से हो जाएगी। सो, इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए सिंपली गूगल प्ले स्टोर से आपको UGC NET mentor app install करनी है। अगर आप iOS यूजर हैं तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के description box and comment box में देखने को मिल जाएगा। So thank you so much for watching this video. Share this video with all NET aspirants and subscribe for UGC update and assistant professor job updates. Guys मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching UGC NET Mentor. Thank you so much.